इसके साथ ही आप ये भी जानते हैं कि कैसे आजकर जोया का ज्यादा वक्त अर्शत के साथ बीचता था इतना है नहीं जोया ने तो ये तक सोच लिया था कि अगर अशक कुस दिनों में उसके दिल में जगह बना लेता है तो उसके साथ निकाह कर लेगी और जोया के अब्बू और अम्मी भी यही चाहते थे साथ ही वसीम का तो ये मानना था कि अच्छा लिड़का जो जोया को भी हो जाएगा प्यार के असास और इन सब के बाद ये सब देखना हो जाएगा काफर देल्चस्त की कहानी कौन सा नया मोड लेती है ये सब जानने के लिए बने रहे हमारे साथ और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल टॉप न्यूज जस्ट फो यू टॉप आपने के लिए सब्सक्राइब